हेलो दोस्तों, आज हमारे पास फ़ोन आया है सैमसंग का m32 फ़ोन है। डेड कंडीशन में फ़ोन आया है, फ़ोन अभी चालू नहीं है। मैं चार्जिंग में लगाता हूँ तो जीरो जीरो एम्पियर ले रहा है। जब मैंने फ़ोन को ओपन किया तो फ़ोन वाटर डैमेज है। बैटरी के ऊपर जो एन एफ सी आई सी है वहाँ पे उसके बगल में पानी वाटर डैमेज हुआ है, पानी लगा हुआ है। पहले हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से कोई कंपोनेंट शॉर्ट है कि नहीं। ये कंपोनेंट शॉर्ट दिखा रहा है, ये देखो छोटा वाला कंपोनेंट है, कैपेसिटर वो शॉर्ट दिखा रहा है। शायद आईसी के अंदर में ही शॉर्टिंग है ऐसा लग रहा है मेरे को। फिर भी एक बार हम वो कैपेसिटर को हटा के देखेंगे कि क्या हमारा ये शॉर्टिंग निकलता है कैपेसिटर निकालने के बाद। जहाँ तक मेरे को लग रहा है कि आईसी रिबॉल करनी पड़ेगी, क्योंकि आईसी के नीचे भी पानी गया हुआ है, मेरे को साफ साफ दिखाई दे रहा है। डीसी power सप्लाई में देखते हैं एम्पियर ले रहा है, जीरो जीरो सेवन एम्पियर ले रहा है डीसी power सप्लाई में। ये देखो जीरो सेवन एम्पियर ले रहा है, बहुत ही कम एम्पियर ले रहा है। अगर इतना एम्पियर लेता है तो शायद ही कोई कंपोनेंट शॉर्ट होगा। ये आईसी के अंदर ही शॉर्टिंग है, ये इंडिकेट हमें दिखा दिया है डीसी power सप्लाई ने। फिर भी हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से। ये देखो ये कंपोनेंट शॉर्ट है, इसको हम निकालेंगे और हम चेक करेंगे। ये देखो अभी भी शॉर्ट दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि आईसी के अंदर पानी जाने से ये शॉर्टिंग क्रिएट हुआ है। चलिए आईसी को निकाल के एक बार देखते हैं कि क्या सेम आईसी चल जाएगा और रिप्लेस करना पड़ेगा। मेरे ख्याल से वाटर डैमेज फ़ोन होते हैं ज़्यादातर वही आईसी को रिबॉल करके बिठा देते हैं, तो आईसी ज़्यादातर ख़राब नहीं होती है वाटर डैमेज में। फिर भी हम देखेंगे आईसी निकालने के बाद। सबसे पहले मैं ये कैमरे को हटा देता हूँ।
आईसी को निकाल के रिबॉल करके देखते हैं। आईसी आईसी के चारों ओर फ्लक्स को अप्लाई कर देते हैं। ये देखो आईसी के नीचे भी पानी गया हुआ है, मेरे को साफ साफ दिखाई दे रहा है। नीचे के पेट को अच्छी तरह से हम क्लीन कर लेंगे। अब मैंने देखा आईसी के जो बोल्ट होते हैं वो कहीं पे भी डैमेज नहीं हुए हैं, तो वही आईसी को रिबॉल करके हम लगाएंगे। आईसी को रिबॉल करने के बाद जब लगा देंगे उसके बाद में हम चेक करेंगे कि जीरो जीरो जो सेवन हमारा शॉर्टिंग दिखा रहा था डीसी power सप्लाई में, वो शॉर्टिंग निकलना चाहिए। अब वो शॉर्टिंग निकलेगा तभी ये फ़ोन ऑन होगा। हम वो कैपेसिटर पे देखते जब हमने रिमूव किया था, ये देखो ये शॉर्टिंग यहाँ पे निकल गया है। उसका मतलब ये था कि आईसी के नीचे जो वाटर जाने के बाद ये शॉर्टिंग हुआ था। अभी हमने आईसी को निकाल दिया तो हमारा ये शॉर्टिंग भी निकल गया है।
जहाँ पे हमने वो कैपेसिटर तोड़ा था वहाँ पे रीडिंग आया, आना चाहिए 500 साढ़े पाँच सौ के आसपास में तकरीबन रीडिंग आना चाहिए। अभी आईसी निकाल दी है तो वो ऑयल दिखा रहा है। आईसी लगाने के बाद हम चेक करेंगे कि क्या हमारा जो 500 साढ़े पाँच सौ के आसपास पे रीडिंग आना चाहिए वो आता है कि नहीं। आईसी को रिवॉल्व कर लेते हैं। आईसी हमने बिठा दिया है। एक बार हम वो रीडिंग चेक कर लेते हैं जो हमने कैपेसिटर रिमूव किया था वहाँ पे 500 साढ़े पाँच सौ के आसपास में रीडिंग आना चाहिए, क्या आता है कि नहीं। ये देखो 500 समथिंग रीडिंग आ गया है। इसका मतलब ये था कि हमारे फ़ोन के अंदर जो शॉर्टिंग था वो भी निकल गया होगा। एक बार हम फ़ोन को चार्जिंग में लगा के देखते हैं और कि का लोगो शो होता है कि नहीं। ये देखो दोस्तों, ये हमारा जो चार्जिंग, ये जो हमारा फ़ोन डेड था वो अब रिकवर हो गया है। ये आईसी के अंदर पानी जाने से ये फ़ोन हमारा डेड हो गया था। ये एम्पियर भी ले रहा है, देखो यूएसबी टेस्टर में 1.8। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching video.